बूर्णिंग फ्रेंड मेरा नाम अक्षे है और मैं आप सब लोग का दा राइट गार्णिंग यूट्यूब चानल में स्वागत करता हूं फ्रेंड्स आज की एमारी जो वीडियो है वो चान्नी प्लांट के बारे में है जी हाँ ये जो वेराइटी आप मेरे सामने देख रहे हैं ये मिनी चान्नी प्लांट है इसको पिन्वील चान्नी प्लांट के नाम से भी जाना जाता है जिसका जो पत्ता होता है वो थोड़ा बड़ा होता है और बहुत बड़ी बुश के फॉर्म में वो grow करता है ये वाला थोड़ा छोटा dwarf वराइटी है तो ये छोटा रहता है तो आज हमारी वीडियो इसी के प्लांट केर के बारे में होगी फ्रेंड्स तो प्लीज पूरी वीडियो देखिए और अगर आप लोग ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे है तो प्लीज कर लीजे ताकि आपको रेगुलर्ली प्लांट अपडेट्स मिलते रहे हैं तो चली शूर करते हैं फ्रेंड् इसब लेकर वाफ था मुझे कर तक्रीबं 20 रस प्s best नर भीज ब्लानट मिल था ये नरसिरी से तो प्लांट का प्राइस करता है क्या वकाँनसी लोकेशन में रहते हैं कहीं बलांट मिलते हैं कहीं जागा सस्ते मिलते हैं तो जब भीज एकलाई था टो शूर्ष लेक्यों तो उससे मैं आपको ये रेकमेंड करूँगा कि आप इसको ऐसी जगह पे रखिए जहां पे थोड़ा सेमी शेड हो डारेक्ट एक दम चुपती हुई धूप ना हो गर्मियों वाली सर्दियों में तो ये थोड़ा बहुत चल जाएगा और वैसे भी इसकी जो ब्लूमिंग टाइम होता है वो रात में ये वाइट कलर के सुन्दर सुन्दर आप जिसे फ्लार देख रहे हैं ये फ्लार होते हैं रात की टाइम में ये फ्लावर करता है शायद इसलिए इसका नाम चान नहीं रखा गया है तो आप इसको ऐसी जगह भी रखिए जहां पर हार्श संलाइट नहा पड़ती हो तो जब मैं इसको ले के आया था तो ये जो इसकी लीव्स हैं वो साइडो से थोड़ी सी बन हो रहे थी तो मैंने क्या किया था इसको अच्छी तरीके से हाट ट्रिम कर दिया था आपको जैसे मैं दिखाता हूँ यहाँ पे कुछ टेहनिया है जो मैंने हाट ट्रिम करी थी यह यह मैंने ट्रिम करी थी और इससे दो ब्रांचिस और निकली हुई हैं पहले तो यह काफी पतला सा प्लांट था लेकिन जब मैंने इसको हाट रिम किया तो जो इसकी एक्स्ट्रा ब्रांचिस निकली उससे थोड़ा यह बुशी फॉर्म में भरा भरा ग्रो कर रहा है तो अगर आपके साथ भी ऐसा इशू आ रहा है आपका प्लांट अगर नहीं ग्रो कर रहा है या बहुत धीरे ग्रोथ है उसकी तो आप उसको हाट रिम कर दीजिए लेकिन आप यह धियान रखे कि आप कौन से मौसम में हाट रिम कर रहे हैं मैं इसको तकरीबन गर्मियों में तब मैंने इसको हाट रिम किया था तो मौनसून में बारिश का पानी जब बड़ा तो यह अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है और अब फ्लावरिंग भी कर रहा है अगर आप इसको सर्दियों में हाट रिम कर देते हैं तो सर्दियां इसका ग्रोथ पीरिड नहीं है यह रुखना चाहिए इसके पड़े में अर आपने जो स्वाइल में फॉल भी किया है ऐक हिसन है आप प्लास्टिक यह सिमेंट यूज कर सकते हैं मैं वैसे आपको रेक्मेंड करह maior कि इक्मिच आ जादा अची तरीके से ट्रेन होता है तो आपने स्वाइल बना ली स्वाइल में आप अपने इस पौदे को या तो नर्सरी वाले से लगवा लीजिए या खुद घर में रीपॉट कर लीजिए अब आती है फ्रेंड्स इसकी फर्टिलाइजेशन की बात मैं फ्रेंड्स इसको इसको रेगुलरली हर महीने में एक बारी फर्टिलाइजेशन देता हूं इसको मैं और्गैनिक फर्टिलाइजर यूज करता हूं कोई केमिकल फर्टिलाइजर यूज करने के आपको सलाह नहीं दूंगा क्योंकि वह एंवार्मेंट के लिए हल्दी होते हैं इसलिए मैं और बना सकते हैं ताकि अपने प्लांट में इसको अप्लाइ कर सकें बागी चीज़ मैं बताता हूं इसमें वाटरिंग असे करनी है इसमें वाटरिंग का कुछ जादा इस्यू नहीं है वाटरिंग आव इसको डेली करिए लेकिन आपने ध्यान रखना है कि इसकी जो मिट् के गिरनी शुरू हो जाते हैं और उसकी ग्रोथ पर बहुत असर होता है वह फ्लावरिंग भी अच्छे से नहीं कर पाता है यह स्ट्रेस होते हैं अगर आप कभी भी देखें अपने पौदे के पतियां अगर यलो हो रही है तो यह स्ट्रेस सिंगनल होते हैं और वह मजॉर नीमल के स्प्रेस से आपके इसमें कोई भी कीडे नहीं लगेंगे तो मैंने आपको सारी बाते इसमें बताई हैं इसमें आपको वाटरिंग कैसे करनी है फर्टलाइजेशन कैसे करनी है आप इसको ग्रो कैसे कर सकते हैं सनलाइट कितनी चाहिए इसको और इसमें बेसिक क्य लिए उसके लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आपको लेगलरली अब्डेट्स मिलते रहें तब तक के लिए अपना पौधा उगाते रहें सारे पौधे उगाईए और अपना बहुत सारा ध्यान रुखिए थैंक्यू फ्रेंड्स गुडबाई